Namaskar Dosto, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel gyankamna पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको Rajasthan में 3rd grade teacher bharti 2021-22 का ऑनलाइन आवेदन फॉर्म कैसे भरा जाता है उसके बारे में मैं आपको step by step जानकारी वो देने वाला हूं। यानी इस वीडियो में मैं आपको फॉर्म भरने की पूरी प्रोसेस के बारे में बताने वाला हूं। अगर आपको भी ये फॉर्म भरना है तो वीडियो के साथ वो आप बने रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों फॉर्म भरने से पहले एक छोटी जानकारी आपको देना चाहूंगा। देखिए Rajasthan में 3rd grade teacher bharti 2021 या फिर 2022 के ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है फिलहाल वो 2 फरवरी 2022 है। आपको इससे पहले पहले ये फॉर्म भरना है। हो सकता है कि बाद में डिपार्टमेंट के द्वारा डेट बढ़ा दी जाए तो ये बात अलग हो जाती है। तो चलिए फॉर्म भरना शुरू करते हैं। तो दोस्तों फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले आपको अपनी खुद की SSO ID के अंदर है वो लॉगिन होना पड़ेगा। सबसे पहले आपको गूगल पे जाके SSO ID search करनी है और फिर इस तरह का पेज है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे सबसे पहले आपको अपनी SSO ID डालनी है, फिर यहाँ पे पासवर्ड डालना है, फिर ये जो नंबर दिया है आपको यहाँ पे इस बॉक्स में डाल देना है, फिर आपको यहाँ लॉगिन पे क्लिक कर देना। अब जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करोगे तो इस तरह से आपकी जो SSO ID वो ओपन हो जाएगी। और यहाँ पर भी दोस्तों एक बात आपको ध्यान रखना है, यदि आपने पहले से ही अपने SSO ID में कोई काम कर रखा है तो सबसे पहले आपको जो इंटरफेस है वो आपको इस तरह का वो दिखाई देगा, वो, वो एप्लीकेशन आपको दिखाई देंगे जिस पर आपने पहले काम किया। अगर इस तरह का इंटरफेस आपको यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा है तो फिर आपको देखिए इस तरह का इंटरफेस है वो दिखाई देगा, जहां पर आपको काफी सारी एप्लीकेशन या वेबसाइट के लिंक आपको मिल जाएंगे। अब 3rd grade teacher bharti 2021-22 का ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे एक एप्लीकेशन मिलेगी जिसका नाम है रिक्रूटमेंट पोर्टल। ठीक है, देखिए इस तरह का आप यहाँ पे देख सकते हो, मैंने आपको यहाँ पे जूम करके वो दिखा दिया। इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए मेरे केस के अंदर यानी मेरी SSO ID के अंदर ये सबसे फर्स्ट में दिख रहा है। अगर आपकी SSO ID में सबसे फर्स्ट में ये शो नहीं हो रहा है तो फिर आपको यहाँ पे अल्फाबेट के हिसाब से यानी ABCD के हिसाब से आपको आर के ऊपर है नीचे जाके सर्च कर लेना है। लेकिन आपको यहाँ पे जो रिक्रूटमेंट पोर्टल है इसी पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे रिक्रूटमेंट पोर्टल है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद सबसे पहले आपको इस तरह का इंटरफेस है वो दिखाई देगा और यहाँ पर आपको तीन सेक्शन है वो दिखाई देंगे। सबसे पहला माई एप्लीकेशन का, दूसरा है नोटिफिकेशन का और तीसरा है ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट का। तो अब यहाँ पे देखिए ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट वाले के अंदर आपको यहाँ पे देखना, मैं आपको जूम करके वो दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो Rajasthan primary and upper primary school teacher direct recruitment 2021-22 और यहाँ पे देखिए अप्लाई now का ऑप्शन आ रखा है, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। लेकिन इससे पहले एक छोटी जानकारी देना चाहूंगा। देखिए आप फर्स्ट टाइम में यहाँ पे मान लीजिए अपना फॉर्म अप्लाई कर रहे हो, कोई टेक्निकल इश्यू आ गया तो फिर देखिए यहाँ पे आपको यहाँ पे ये जो आपका एप्लीकेशन है यहाँ से उठ के यहाँ आ जाएगा, जो कि आगे मैं आपको बता दूंगा, फिर आगे की प्रोसेस बताऊंगा। चलिए आवेदन प्रोसेस करते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अप्लाई now पे क्लिक है वो कर देना है। अब जैसे ही आप अप्लाई now पे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे पोस्ट है वो सिलेक्ट करनी है, यानी आप किस पोस्ट के लिए यहाँ पे अप्लाई करने जा रहे हो। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट लेवल है, सेकंड लेवल है, सभी आपके लेवल यहाँ पे दिखाई देंगे। जो जो सब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट भी आपको यहाँ पे है वो दिखाई देंगे, आप देख लीजिएगा अपनी आवश्यकता के अनुसार। मैं यहाँ पे SST यानी सोशल साइंस के लिए यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ। नेक्स्ट पेज पे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देखता हूँ आप यहाँ पे देख सकते हो, जूम करके मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, general teacher level second social science TSP. तो मैं यहाँ पे टीएसपी के लिए अप्लाई नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे नॉन टीएसपी के लिए अप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है। आप अपनी आवश्यकता के अनुसार, अपनी कैटेगरी के अनुसार अप्लाई हो कर सकते हैं, लेकिन उसी पोस्ट के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे देखिए अपनी फॉर्म की कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन और कुछ स्टेप है वो ओपन होकर हो जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए ओपन होने के बाद यहाँ पे देखिए चार पांच स्टेप है, जैसे बेसिक डिटेल है, पर्सनल डिटेल है, क्वालिफिकेशन वगैरह वगैरह, ये सभी जो स्टेप है आपको यहाँ पे कंप्लीट करनी है। अब देखिए दोस्तों, जब भी आप यहाँ पे फॉर्म भरो तो फॉर्म भरने से पहले आपकी टेंथ की मार्कशीट के अंदर आपका जो रिकॉर्ड है, जैसे आपका नाम, पिता का नाम, माता का नाम, वो सेम का सेम आपको वही भरना है, उससे आपको अलग नहीं करना, वरना बाद में आपको दिक्कत आ सकती है। और एक बात और आपको कहूंगा, क्योंकि काफी सारे जो कैंडिडेट है उनके सामने बड़ी समस्या आई थी जब उन्होंने रिट का फॉर्म भरा था तो उनके नाम में या फिर डीओबी में या फिर कैटेगरी में उनकी गलती हो गई। तो यहाँ पर आपको अपनी सेम की सेम है वो डालने से भले ही रिट के अंदर गलती हो जाए, उससे कोई फर्क है यहाँ पे नहीं पड़ने वाला। यहाँ पर आप अपनी सही जानकारी वो भर दीजिएगा। क्या क्या करना है, किस तरह से फॉर्म भरना है वो अब आप देख लीजिएगा। सबसे पहले यहाँ पे कैंडिडेट का नाम आपको लिखना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना जेंडर वो सिलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका जेंडर है, मेल या फीमेल, अपने आवश्यकता के अनुसार सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे पिता का नाम लिखना है, यहाँ पे माता का नाम लिखना है। यहाँ पे आपको इस कैलेंडर से अपने डीओबी है वो सिलेक्ट है वो कर लेनी है, ये आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। तो इस कॉलम में आपकी एज है वो ऑटोमेटिक आ जाएगी। इसके बाद आगे यहाँ पे आपको अपनी कैटेगरी वो सिलेक्ट करनी है, S C, S T, O B C जो भी आप पे लागू होता है वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद यदि आप में कोई शारीरिक विकलांगता का दोष है तो आप अपनी आवश्यकता के अनुसार यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं, वरना नोट अप्लीकेबल आपको यहाँ पे कर देना है। अब जैसे आप यहाँ पे नोट अप्लीकेबल करोगे तो यहाँ पे अगले कॉलम है, यहाँ पे देखिए डिसेबल हो जाएंगे। यदि आप येस करते हो तो उसके बारे में आपको अलग से जानकारी वो देनी पड़ेगी, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना जो धर्म है वो सिलेक्ट कर लेना। मैं यहाँ पे हिंदू हो सिलेक्ट करता हूँ। यहाँ पे आपको अपनी वैवाहिक स्थिति के बारे में बताना, मैरिड हो तो मैरिड सिलेक्ट कर लीजिएगा, अनमैरिड हो तो अनमैरिड आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, ठीक है। इसके बाद यदि आप मैरिड हो तो यहाँ पे आपको अपने जीवन साथी का नाम लिखना है। यदि ये फॉर्म है महिला भर रही है तो अपने पति का नाम लिखे, यदि कोई पुरुष ये फॉर्म भरना तो अपनी पत्नी का नाम आपको यहाँ पे लिख देना है। इसके बाद यहाँ पे देखिए अगला जो ऑप्शन आ रहा है, क्या आपके एक से अधिक जीवित पति या पत्नी है, तो आप अपने आवश्यकता के अनुसार यहाँ पे येस नो में जवाब दे दीजिएगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए क्या आपने शादी में दहेज स्वीकार किया है, तो इस केस में आपको केवल नो ही करना है, येस आपको नहीं करना है। और इसके बाद आगे यहाँ पे देखिए अपना जो मैरिज सर्टिफिकेट है उस मैरिज सर्टिफिकेट के नंबर आपको यहाँ पे डालने हैं। अगर आपने अभी तक मैरिज सर्टिफिकेट नहीं बनाया है तो भैया जल्दी से ई मित्र के द्वारा बना लीजिएगा, दो चार दिन में वो बन जाता है, फिर आप आगे की प्रोसेस है वो कर दीजिएगा। अगर आप अनमैरिड हो तो आप इसे खाली वो छोड़ सकते हो, ठीक है। चलिए इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए जीवित बालकों की संख्या आपको यहाँ पे लिखनी, और यहाँ पर खास बात यह है कि 1 जून 2002 से पहले आपके कितने बच्चे थे और 1 जून 2002 के बाद कितने बच्चे थे वो आपको यहाँ पे डालना है। तो देखिए सबसे पहला वाला कॉलम आ रहा है बिफोर वाला और दूसरा कॉलम आ रहा है आफ्टर वाला। तो मैं बिफोर वाले में यहाँ पे जीरो डालता हूँ और अगले कॉलम में मैं यहाँ पे एक डालता हूँ। तो देखिए अगले कॉलम में ऑटोमेटिक यहाँ पे देखिए एक संख्या आ गई। अगर दो है तो आप यहाँ पे दो डाल सकते हैं अपनी आवश्यकता के अनुसार।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना जो मोबाइल नंबर है वो आपको यहाँ पे डाल देना, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपनी SSO ID डाल देनी है। अगर आपकी SSO ID यहाँ पे गलत है और आपकी जो SSO ID में जो मेल आईडी आपने डाल रखी है तो यहाँ से क्लिक करके उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर ये मेल आईडी सही है तो आप इसे रहने दीजिएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपने आधार आईडी, अपना आधार नंबर है वो डाल देना, याद रखना, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर भी आपको अपना जन आधार नंबर है वो डालना है जो कि राजस्थान में जारी होता है, दोनों ही आपको यहाँ पे डालने। हालांकि आधार नंबर है ये तो कंपलसरी है और जन आधार आईडी कंपलसरी नहीं है, फिर भी आपकी जानकारी के लिए बताऊंगा कि आपको जन आधार डालना चाहिए, क्योंकि आजकल अपने राजस्थान में सारा जो डाटा है वो जन आधार से लिंक हो गया है, तो ये आपके लिए जरूरी है, बाद में भी आपको इसे ऐड करना पड़ेगा। चलिए इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए अगला जो ऑप्शन आ रहा है कि आप राजस्थान के अनुसूचित क्षेत्र से संबंधित हो तो आप अपने आवश्यकता के अनुसार यहाँ पे येस नो है वो कर दीजिएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए आगे यहाँ पे अपने पात्राचार का पता आपको डालना है और अपना जो स्थायी पता है वो आपको यहाँ पे डालना है। यदि पात्राचार का पता और स्थायी पता सेम है तो यहाँ पे देखिए एक कॉलम आपको यहाँ पे मिल जाएगा सेम तो अबव, तो यहाँ पे जो भी ऊपर आपने एड्रेस डाला है वो नीचे ऑटोमेटिक है वो आ जाएगा, ठीक है। ये आपकी प्रोसेस कंप्लीट हो गई। एक बार मैं फॉर्म फिल कर लेता हूँ। अपने डिटेल फिल करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है तो आपकी फर्स्ट स्टेप है वो कंप्लीट हो जाएगी। और आप यहाँ पे देखिए एक मैसेज आपके सामने आ जाता है, given mobile number and email are correct please confirm. आपने जो मोबाइल नंबर डाला, आपने जो मेल आईडी डाली है, क्या वो सही है? यदि सही है तो आपको येस करना, क्योंकि डिपार्टमेंट की आगे की जो भी इंफॉर्मेशन आपको मेल आईडी और मोबाइल नंबर के द्वारा दी जाएगी, इसलिए जरूरी है कि दोनों ही सही होने चाहिए। इसलिए मैं यहाँ पे येस करता हूँ कि हमारी ये इंफॉर्मेशन है बिल्कुल सही है। तो देखिए फर्स्ट स्टेप हमारी कंप्लीट हो गई। दूसरी स्टेप यहाँ पे आ गई जहाँ पे अपने पर्सनल डिटेल के बारे में हमें यहाँ पे बताना है। और सबसे पहले यहाँ पे आपको अपनी नेशनलिटी या अपनी राष्ट्रीयता को सिलेक्ट करना, इंडियन है अपन, ठीक है। आपके गृह राज्य का आपको यहाँ पे नाम देना या उसको सिलेक्ट करना है। यदि आप राजस्थान के हो तो राजस्थान आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। यदि आप हरियाणा या फिर राजस्थान के अलावा कोई भी दूसरा राज्य है तो आप अपने आवश्यकता के अनुसार सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद अपना जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे कोई भी एक डिस्ट्रिक्ट है वो सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे आप अपना ब्लॉक है वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे अपनी जो तहसील है वो सिलेक्ट कर लीजिएगा और यहाँ से आपका जो गांव है वो गांव अपनी आवश्यकता के अनुसार वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए मैं ये गांव है वो सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है पूर्व स्थापित। यदि आप इंडिया में किसी दूसरी कंट्री से आके यहाँ पे बसे हो तो आपको ये नो में जवाब देना है, तो अपन यहाँ पे नो ही करते हैं, हम सभी इंडियन है, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे वाली जो प्रोसेस होती है वो स्पेशल कैटेगरी के लिए होती है। देखिए यहाँ पे अगर आप एक्स सर्विसमैन है तो आपको यहाँ पे येस करना है, वरना आपको नो करना है। यदि आप यहाँ पे येस करते हो तो यहाँ पे देखिए सर्विस का स्टेटस के बारे में आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। In service and NOC taken, यदि आप सर्विस में हो और आपने अपने डिपार्टमेंट से एनओसी ले ली है तो आपको इसको सिलेक्ट करना है। यदि आप रिटायर्ड कर्मचारी हो तो इसको आपको सिलेक्ट करना है। जैसे आप एनओसी वालों को सिलेक्ट करेगा तो यहाँ पे देखिए एनओसी लेटर नंबर आपको डालने पड़ेंगे, डेट है वो आपको यहाँ पे डालनी पड़ेगी। तो फिलहाल मैं यहाँ पे मेरे केस के अंदर मैं नो कर रहा हूँ, ठीक है।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए क्या आप उत्कृष्ट खिलाड़ी हैं। यदि आप कोई खेल कोटा है आपके पास, कोई खिलाड़ी है, तो आपको येस नो में जवाब देना, मैं यहाँ पे नो कर रहा हूँ, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे येस करता हूँ तो येस करने के बाद देखिए यहाँ पे कौन सा लेवल है आपका, नेशनल है या फिर इंटरनेशनल है, उसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे देखिए संबंधित डिटेल है, आपको यहाँ पे पूरी जानकारी वो देनी पड़ेगी, कौन सा टूर्नामेंट है, कौन सा मेडल आपने लिया, पूरी जानकारी आपको यहाँ पे देनी पड़ेगी। मेरे केस में मैं इसे नो कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए इसके बाद दोस्तों क्या आप एनसीसी कैंडिडेट प्रशिक्षक हैं, तो आपको येस नो में जवाब देना है, तो मैं यहाँ पे नो करता हूँ। जैसे आप येस करोगे तो संबंधित डिटेल है वो आपको यहाँ पे देनी पड़ेगी। क्या आप भूतपूर्व कैदी हो, तो आपको येस नो में जवाब देना है, तो मैं यहाँ पे नो करता हूँ, ठीक है। अगर आप हो तो सही जानकारी दीजिएगा। यदि मान लीजिए आप पहले आपको कोई जेल वगैरह हो गई है तो आपको सही जानकारी देनी, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि केस अगर बहाल हो गया तो आप पे कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं आने वाली। चलिए इसके बाद अगला जो ऑप्शन है, क्या आप मौजूद राज्य सरकार के कर्मचारी, स्थायी कर्मचारी हो क्या, तो आपको येस नो में जवाब देना है। तो मेरे केस में मैं इसे नो कर दूं, ठीक है। जैसे नो करेंगे तो आगे कोई इन्फॉर्मेशन हमें नहीं भरनी पड़ेगी, और येस करते हैं तो येस करते देखिए सारे ही जो ऑप्शन है यहाँ पे देखिए एक्टिव हो जाएंगे। मैं यहाँ पे नो कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए क्या आपकी पारिवारिक वार्षिक आय ढाई लाख से कम है। अगर आप यहाँ पे देखिए येस करते हो तो यहाँ पे जो फीस लगने वाली है वो आपको कम लगेगी, लेकिन अगर आपके पूरे परिवार की ढाई लाख से आय ज्यादा है तो आपको यहाँ पे नो कर देना। तो चलिए मैं यहाँ पे नो है वो कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे आपके पास कोई अतिरिक्त श्रेणी है, एडिशनल कैटेगरी है, तो आप अपनी आवश्यकता के अनुसार यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपके चरित्र के बारे में आपको देना है, ठीक है। यदि आपका कोई आपराधिक रिकॉर्ड है तो आपको येस करना, वरना आपको यहाँ पे नो कर देना। अगर आप यहाँ पे येस करते हो तो संबंधित डिटेल है आपको यहाँ पे फिल करनी पड़ेगी, ठीक है। मैं यहाँ पे नो कर रहा हूँ। तो हमारी ये स्टेप है वो भी कंप्लीट हो गई। पूरी इंफॉर्मेशन डालने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद हमारी जो अगली स्टेप है इस फॉर्म की आ जाएगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में यहाँ पे जानकारी आ चुकी है। चलिए अब यहाँ पे सबसे पहले इसको आपको यहाँ पे टिक लगाना है, ये बॉक्स आ रखा है। देखिए पहले यहाँ पे एक मैसेज आया करता था, शायद हो सकता है कि आज ये फॉर्म शुरू हुआ है, वो मैसेज यहाँ पे आपको शो नहीं हो रहा है। एक दो दिन बाद में यहाँ पे मैसेज है वो रेड लाइन के अंदर वो शो हो जाएगा। इसका मतलब यही है कि देखिए फिलहाल आप यहाँ पे डिजिटल हमें जानकारी दे रहे हो, आवश्यकता पड़ने पर आपके जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है उसको आप जब हम मांगे यानी डिपार्टमेंट मांगे तो आपको देना पड़ेगा, तो आपको इसको टिक ही करना है, ठीक है। अब आगे यहाँ पे आपको अपनी क्वालिफिकेशन के बारे में दोस्तों यहाँ पे जानकारी देनी। अब आपने जो जो भी क्वालिफिकेशन कर रखी है दोस्तों वो सारी जानकारी आपको यहाँ पे देनी। याद रखना कोई भी एजुकेशन की क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पे छोड़नी नहीं है। बाय the way अगर मान लीजिए यहाँ पे क्या क्या इंफॉर्मेशन देनी है, जैसे यहाँ पे टेंथ क्लास है, ट्वेल्थ क्लास है, ग्रेजुएट की देनी है, पोस्ट ग्रेजुएट की देनी है। इसके अलावा यदि आपने कोई एक्स्ट्रा डिप्लोमा यहाँ पे किया, आप यहाँ पे देख सकते हो, तो उस डिप्लोमा को आपको यहाँ पे सिलेक्ट है वो कर लेना, ठीक है। और आगे यहाँ पे आपको रिट की इंफॉर्मेशन देनी, कोई ज्यादा कुछ नहीं है। देखिए थोड़ा सा आपको मैं यहाँ पे बता देता हूँ। विषय समूह के अंदर आपको क्या लिखना, जो भी आपके सब्जेक्ट हैं। सबसे बड़ी समस्या आती है टेंथ क्लास में, तो आप यहाँ पे एज ए ऑफर है वो लिख सकते हो। चलिए मैं यहाँ पे आपको लिख के दिखा देता हूँ, यहाँ पे नहीं ऊपर वाले कॉलम में एज एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे एज ऑफर, यानी हमने बोर्ड के द्वारा जो ऑफर किए गए वो सारे सब्जेक्ट हमने यहाँ पे लिए हैं। और यहाँ पे आपको अपने बोर्ड का नाम है वो लिखना है, यानी जहां से आपने टेंथ क्लास की थी जिस बोर्ड से, वो बोर्ड का नाम आपको यहाँ पे लिख देना है। जैसे मैंने यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल जैसे माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर है उसका मैं यहाँ पे नाम लिख रहा हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पे बोर्ड का नाम है वो यहाँ पे लिख दिया है, board of secondary education Ajmer, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपने टेंथ क्लास के रोल नंबर आपको डालने हैं, रिजल्ट कैसा था वो रिजल्ट आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो परसेंटेज था इसको सिलेक्ट कर लीजिएगा, कौन से साल में आपने इसको पास किया है तो वो साल आप यहाँ पे सिलेक्ट है वो कर लीजिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे 2004 वो सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है। तो ड्यूरेशन कितने थी आपके कोर्स की, तो वो सामान्यतः एक वर्ष का होता है या बारह मंथ का होता है, तो यहाँ पे आपको मंथ में जानकारी देनी है। देखिए ऊपर लिखा है महीनों में आपको देना, तो बारह मंथ का अपना मामला था पूरा ये, ठीक है, एक साल का। टोटल पूर्णांक कितने का था, तो आप यहाँ टेंथ क्लास का जो टोटल पूर्णांक है छह सब्जेक्ट का आप छह है वो लिख सकते हैं, ठीक है। और टोटल में से आपने कितने प्राप्त किए थे वो आपको यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। चलिए इसके बाद यहाँ पे कितनी प्रतिशत आ रही है, तो देखिए ऑटोमेटिक प्रतिशत है यहाँ पे आ जाती है। और यहाँ पे आपको एडमिशन डेट है वो देनी है। अगर एडमिशन डेट के बारे में आपको नहीं पता है तो आप संबंधित स्कूल से है वो संपर्क करके पता लगा लीजिएगा, ठीक है। और वैसे अगर आपके पास टीसी है पुरानी, उसकी कोई फोटो कॉपी है तो उस पर आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो यहाँ पर आपको सही सही जानकारी देनी, कोई भी आपको गलत जानकारी वो नहीं देनी, इस बात को आपको ध्यान रखना है, भले ही फॉर्म आप बाद में भर देना। तो चलिए मैं संबंधित डिटेल है वो भरता हूँ। और यहाँ पे दोस्तों को बताना चाहूंगा, देखिए सबसे बड़ी जो समस्या आ रही है वो बीएड वालों को भी आ रही है कि हमने बीएड या बीएसटीसी हमने कर रखी है, तो वहां पे हमें एडमिशन डेट के बारे में नहीं पता, तो कैसे पता लगाएंगे। तो देखिए जब आपने बीएड से टीसी कटवाई थी उस समय आपका सर्टिफिकेट दिया गया था आपको, तो उस समय उन्होंने चरित्र प्रमाण पत्र भी दिया था, तो चरित्र प्रमाण पत्र के ऊपर भी वो डेट एडमिशन की होती है, तो वो आप वहां से पता लगा सकते हैं, या फिर आप अपने संबंधित कॉलेज में इसके लिए संपर्क वो कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे संबंधित डिटेल वो मैं फिल कर लेता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, काफी टाइम स्पेंड करने के बाद मैंने टोटल डिटेल है यहाँ पे फिल कर ली है। डिटेल फिल करने के बाद काफी सारे हमारे साथियों का यह भी सवाल हो सकता है कि देखिए हमने एडमिशन डेट है वो कैसे तैसे करके हमने प्राप्त कर ली, लेकिन ये जो पासिंग डेट है ये अपन कहां से प्राप्त करें। तो दोस्तों आपको कहीं से प्राप्त नहीं करनी है, ये जो डेट है वो आपकी मार्कशीट के ऊपर ही है। कैसे मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूं। आप यहाँ पे देखिए, मान लीजिए ये ट्वेल्थ की मार्कशीट है और इस ट्वेल्थ की मार्कशीट के नीचे आप यहाँ पे देख सकते हो ये डेट आ रखी है, यही वो डेट है पासिंग। हर एक मार्कशीट के नीचे आपको इसी प्रकार की डेट है वो मिलेगी। जैसे मैं यहाँ पे कॉलेज की जो मार्कशीट है यहाँ पे बात करूँ, जैसे मैंने यहाँ पे बीए फाइनल ईयर की मार्कशीट है वो ओपन कर रखी है, तो ग्रेजुएट के अंदर आपको बीए या बीएससी फाइनल ईयर की जो मार्कशीट है उसी के तो आपको यहाँ पे रोल नंबर डालने हैं, ठीक है, और उसी की ये डेट है आपको पासिंग है वो डालनी है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। और आपकी जो बीएड की जो मार्कशीट है, देखिए मैं यहाँ पे आपको बीएड की मार्कशीट है वो दिखा देता हूँ, इस तरह की बीएड की मार्कशीट होगी। और बीएड के जो सब्जेक्ट होते हैं दोस्तों, आपको केवल यहाँ पे ऑप्शनल जो सब्जेक्ट है ऑप्शनल सब्जेक्ट के बारे में आपको यहाँ पे जानकारी देनी होती है, बाकी जो कंपलसरी सब्जेक्ट होते हैं उनको आपको जानकारी नहीं देनी है, फॉर्म में आपको नहीं भरना है। और यहाँ पे देखिए इसके टोटल नंबर दे रखे हैं, ये जो टोटल नंबर है और इनमें से कितने नंबर आए और इनकी जो पासिंग डेट है वो लास्ट में आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे इसकी जो पासिंग डेट है वो आ रखी है। तो यही डेट है वो आपको डालनी है, कोई दूसरी डेट आपको नहीं डालनी है, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे देखिए रिट की जो इन्फॉर्मेशन है वो भी आपको डालनी है और रिट का जो बोर्ड आप सिलेक्ट करोगे, क्योंकि इस बार माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर के द्वारा रिट करवाई थी, तो आपको बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन आपको लिखना है, रोल नंबर लिख देना है, कितने नंबर है वो आपको डाल देना है। ये डिटेल फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए अगला जो ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है कि बहिष्कृत करने का विवरण, यदि आपको किसी भी एग्जाम के अंदर बहिष्कृत किया गया है तो उसकी डिटेल आपको यहाँ पे देनी है, ठीक है। ये नो में आपको यहाँ पे जवाब देना नहीं किया गया तो आपको नो सेलेक्ट करना है, ठीक है। चलिए इसके बाद दोस्तों यहाँ पे स्नातक में वैकल्पिक जो विषय हैं, यहाँ पे जो आपके जो ऑप्शनल सब्जेक्ट हैं वो आपको यहाँ पे फिल करने हैं, ठीक है, बीए या बीएससी के, ठीक है। मैं यहाँ पे बीए के सब्जेक्ट है वो डाल रहा हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ, देखिए मैं सोशल स्टडी के लिए सिलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। जिस तरह से मैंने सोशल स्टडी को सिलेक्ट किया तो यहाँ पर सोशल स्टडी से संबंधित जो भी सब्जेक्ट है यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है। तो चलिए मैंने यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे जियोग्राफी है या पॉलिटिकल साइंस को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद मेरा जो दूसरा सब्जेक्ट है वो भी सोशल स्टडी है और यहाँ पर मैं अब की बार यहाँ पे जियोग्राफी है वो सिलेक्ट करता हूँ। इसके बाद आपको अपना तीसरा जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है वो सिलेक्ट करना है। सोशल स्टडी मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ और यहाँ से अपना तीसरा जो सब्जेक्ट ऑप्शनल वो सिलेक्ट करना है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक बड़ी समस्या आ जाती है। समस्या ये आ जाती है कि कई बार ऐसा होता है कि हमारे जो स्नातक अपनी जो ग्रेजुएट है उसमें तीसरा जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है उसका इस लिस्ट में नाम ही नहीं दिखाई दे रहा है। लेकिन आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, देखिए आपके जो मुख्य जो ऑप्शनल सब्जेक्ट हैं तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे उनको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अब तीसरा सब्जेक्ट यहाँ पे जब आप सिलेक्ट कर रहे हो और इस लिस्ट में आपको नाम नहीं दिखाई दे रहा है तो भैया आपको यहाँ पे देखिए यहाँ पे एनी अदर आएगा, ठीक है। एनी अदर को आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। यदि लैंग्वेज से संबंधित है जैसे हिंदी है या फिर इंग्लिश है या फिर कोई उर्दू पंजाबी जो भी है तो आपको लैंग्वेज है वो सिलेक्ट कर लेनी है। अब देखिए मेरे केस के अंदर क्या हुआ कि जब मैंने यहाँ पे सोशल स्टडी को सिलेक्ट किया तो बीए के अंदर यहाँ पे कंप्यूटर एप्लीकेशन एक ऑप्शनल सब्जेक्ट हुआ करता था, ठीक है। अब चल रहा है कि नहीं चल रहा है उसकी मुझे नहीं जानकारी है, लेकिन पहले ये चला करता था, तो अभी उसका नाम यहाँ पे नहीं आ रहा है। एक बार मैं यहाँ पे आपको मार्कशीट दिखा देता हूँ बीए फाइनल ईयर की। देखिए बीए फाइनल ईयर की मार्कशीट है और यहाँ पे आप देखोगे तो तीसरा जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है वो कंप्यूटर एप्लीकेशन है, ठीक है। यहाँ पर हमने कंप्यूटर एप्लीकेशन से अध्ययन किया था, लेकिन इस फॉर्म में इस लिस्ट के अंदर कंप्यूटर एप्लीकेशन का कहीं पर भी नाम है वो नहीं दिखाई दे रहा। अगर आपके केस में भी ऐसा हो रहा है तब आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए एनी अदर आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, ठीक है। एनी अदर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको केवल एनी अदर का ऑप्शन मिलेगा, तो फिर आपको इतना ही करना पड़ेगा। लेकिन शर्त यही है कि यहाँ पे दो अपने जो ऑप्शनल सब्जेक्ट हैं, जो आपके मुख्य सब्जेक्ट हैं, वो आपको यहाँ पे जरूर सेलेक्ट करने हैं। चलिए इसके बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका जो REET 2021 है उसके सब्जेक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन आपको डालनी है। सबसे पहले आपको यहाँ पे लैंग्वेज के बारे में आपको बताना, आपकी जो फर्स्ट लैंग्वेज थी रिट के अंदर वो फर्स्ट लैंग्वेज आपको यहाँ पे सिलेक्ट करनी है। मैं यहाँ पे इंग्लिश है वो सिलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पे आपको जो सेकंड लैंग्वेज है वो आपको यहाँ से सिलेक्ट करनी है। मैं हिंदी को सिलेक्ट करता हूँ। आप अपनी आवश्यकता के अनुसार फर्स्ट और सेकंड लैंग्वेज सही तरीके से आपको सिलेक्ट करना, वरना आपको दिक्कत आ सकती है, ठीक है।
इसके बाद आपका जो स्पेशल सब्जेक्ट है, जो मेन सब्जेक्ट है जिसके लिए आपने रिट में अप्लाई किया था, वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो सोशल स्टडी मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ। अगर आप मैथ और साइंस के लिए अप्लाई कर रहे हैं और रिट के अंदर साइंस और मैथ आपने सिलेक्ट किया था तो फिर आपको साइंस मैथ सेलेक्ट करना है। मैं यहाँ पे सोशल स्टडी को सिलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मीडियम है वो सिलेक्ट करना, माध्यम, ठीक है। तो मैं यहाँ पे हिंदी है वो सिलेक्ट है वो कर लेता हूँ, ठीक है। आप अपने आवश्यकता के अनुसार कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे अगर आप उर्दू पढ़ा रहे हो या फिर पंजाबी गुजराती तो आपको अन्य अदर वो सिलेक्ट करना है, ठीक है। चलिए इसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा है, देखिए आवेदक ने किस माध्यम से स्नातकोत्तर की पढ़ाई की है, यानी आपने यहाँ पे पीजी की है, पोस्ट ग्रेजुएट की है, वो किस माध्यम से की है। तो मैं यहाँ पे हिंदी को सिलेक्ट है वो कर रहा हूं, आप अपने आवश्यकता अनुसार कर लीजिएगा। चलिए इसके बाद दोस्तों अगला देखिए ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है। यहाँ पे आपकी जो रिट की जो प्रतिशतता है उसकी गणना है वो की जा रही है, वो भी ऑटोमेटिक है वो की जा रही है। यहाँ पे देखिए 90% रिट 2021 का ऑटोमेटिक ले रहा है, ठीक है, और 10% अंक है वो आपके ग्रेजुएट का यहाँ पे ले रहा है। तो ऑटोमेटिक यहाँ पे टोटल पूर्णांक यहाँ पे वो आ जाएगा, तो ये परसेंटेज आ जाएगी। ये कंप्लीट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपकी अगली जो स्टेप है वो आ जाएगी और यहाँ पे आपको अपने आइडेंटिफिकेशन के बारे में जानकारी देनी है, यानी यहाँ पे आपको अपनी फोटो और सिग्नेचर आपको अपलोड करने हैं। लेकिन जब भी आप फोटो और सिग्नेचर अपलोड करो तो इसकी साइज का आपको खास तौर पे ध्यान रखना है। देखिए फोटो की जो मिनिमम साइज है वो 50 के बी होनी चाहिए और मैक्सिमम जो साइज है वो 100 के बी होनी चाहिए। 100 के बी से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर 100 के बी से ज्यादा होगी तो भी अपलोड नहीं होगी और 50 के बी से कम होगी तो भी अपलोड नहीं होगी। और फोटो का जो फॉर्मेट है वो केवल जेपीजी या जेपीजी का होना चाहिए। और फोटो की जो साइज है मिनिमम 20 के बी और अधिकतम है वो 50 के बी होनी चाहिए। तो चलिए यहाँ पे अपन फोटो और सिग्नेचर है वो एक बार अपलोड कर लेता हूं मैं। फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के बाद दोस्तों इस तरह से आपकी फोटो और सिग्नेचर आपको यहाँ पे दिखाई देगी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए अगले कॉलम में आपको बॉडी मार्क डालना है, यानी आपको यहाँ पे अपने एक शरीर का पहचान चिन्ह के बारे में जानकारी आपको देना है। और जब भी आप पहचान चिन्ह के बारे में जानकारी दो तो वो प्राकृतिक होना चाहिए, न कि कृत्रिम। और कृत्रिम से मेरा मतलब ये है कि मान लीजिए आपके शरीर के किसी अंग में कहीं मान लीजिए लकड़ी से लग गई, कोई हथियार से लग गई, एक्सीडेंट हो गया, उससे कट लग गई, तो वो कृत्रिम है, न कि प्राकृतिक। यहाँ पर आपको प्राकृतिक शरीर के पहचान चिन्ह के बारे में जानकारी देनी है जो प्रकृति ने हमें दिया हो। जैसे मान लीजिए आपके शरीर पर कोई तिल होगा तो तिल के बारे में आप यहाँ पे जानकारी है वो दे सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे बॉडी मार्क है वो डाल दिया। इसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो फाइनल स्टेप में आपको यहाँ पे अपनी जो प्रेफरेंस है वो देनी है, यानी अपनी प्राथमिकता आपको यहाँ पे देनी है। आप किस जिले के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो जिला आपको यहाँ पे भरना है। सभी जिलों का नाम आपको देना है। फर्स्ट में नहीं आते हो तो दूसरे में नंबर आ जाएगा, दूसरे में नहीं आते हो तो तीसरे में नंबर आ जाएगा। तो यहाँ से देखिए आपको जिला वो सिलेक्ट कर लेना, एक एक करके आपको यहाँ पे जिला है वो सिलेक्ट कर लेना। जैसे मैं यहाँ पे एक जिला वो सिलेक्ट कर लेता हूँ इस तरह से ऊपर से, मान लीजिए पहला वाला जिला मैं ये देना चाहता हूँ।
आप अपने आवश्यकता अनुसार जो जिला देना चाहते हैं, जिसके अंदर सबसे पहले आप ज्वाइन होना चाहते हैं, वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना। उसके बाद आपको यहाँ पे दूसरा जिले का नाम देना है। तो देखिए इस तरह से यहाँ पे आपके सारे जो जिले हैं वो ऐड होते जाएंगे, एक एक करके, बार बार करके आपको यहाँ पे इस तरह से ऐड है वो करना है। तो चलिए मैं एक एक करके यहाँ पे ऐड है वो कर लेता हूँ, ठीक है। चलिए जैसे इसी तरह से आपको बार बार यहाँ पे ऐड है वो करना है। तो आप यहाँ पे देखोगे जिस तरह से मैंने ऐड किया तो एक एक जिला यहाँ पे ऑटोमेटिक है यहाँ पे ऐड हो रहा है। और गलती से मान लीजिए कोई जिला ऐड हो गया तो यहाँ पे देखिए क्लोज का बटन है, इस पर आपको क्लिक करके आपको यहाँ से इसको हटा देना है। तो देखिए इस तरह से हट जाएगा। तो चलिए मैं एक बार सभी जिले वो फिल कर लेता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सभी जिलों को है वो बारी बारी करके सिलेक्ट है वो कर लिया। इसी तरह से आपको 30 जिलों को यहाँ पे सिलेक्ट करना है, ठीक है। आप अपने आवश्यकता अनुसार, बड़ी समझदारी के अनुसार, पोस्ट के अनुसार आपको जिलों का यहाँ पे सिलेक्ट करना है, ठीक है। ये करने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब जैसे आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आपकी ये स्टेप है वो कंप्लीट हो जाएगी और आपके सामने आपके फॉर्म का जो प्रीव्यू है वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। यानी फॉर्म के अंदर क्या-क्या इंफॉर्मेशन आप भर के लेकर आए हो वो सारी इंफॉर्मेशन है वो आपको यहाँ पे दिखा देगा। तो एक बार उसे अच्छी तरह से आप चेक है वो कर लीजिएगा और चेक करने के बाद यदि वो सही है तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर वो सही नहीं है तो यहाँ पे देखिए आपको अपडेट का ऑप्शन वो मिल जाएगा। इस पर क्लिक करके जो स्टेप हम पहले फॉलो करके लेके आए हैं एक एक करके उसी तरह से आपको फिर से फॉलो करना पड़ेगा और जहां पे आपको अपडेट करना है केवल उसी स्टेप के अंदर आप अपडेट कर दीजिएगा और नेक्स्ट नेक्स्ट करके सेव वो कर दीजिएगा। अब देखिए मान लीजिए हमारा फॉर्म वो कंप्लीट हो गया, सब कुछ सही है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको फाइनल सबमिट करना है। देखिए फाइनल सबमिट करना है और फाइनल सबमिट तभी होगा जब इसके लिए आप पेमेंट करोगे। अब देखिए दोस्तों पेमेंट के लिए यहाँ पे एक जानकारी आपको देना चाहूंगा। देखिए फिलहाल यहाँ पे पेमेंट का मोड आ रखा है, यहाँ पे देखिए अंगूठे का निशान आ रहा है, डाउन आ रहा है, वो भी रेड कलर का। अब इसका मतलब ये है कि यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुली नहीं हुआ और जब ये सक्सेसफुली हो जाता है तो यहाँ पे देखिए अंगूठे का जो निशान है वो ऊपर की तरफ आ जाएगा और ग्रीन कलर का अंगूठा हो जाएगा और यहाँ पर आपकी पेमेंट की सारी जो डिटेल है वो आ जाएंगे, ठीक है। चलिए मान लीजिए यहाँ पे आप पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पर इस एक घोषणा पत्र है, इसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे फाइनल सबमिट करना है, ठीक है। और यहाँ पे फिर से सिलेक्ट कर लेना, फाइनल सबमिट आपको यहाँ पे कर देना है। और ध्यान रखना फाइनल सबमिट करने के बाद, पेमेंट करने के बाद भैया आप इसमें एडिट है वो नहीं कर सकते, इस बात को भी ध्यान रखना। यहाँ पे आपके देखिए ट्रांजेक्शन नंबर है वो आ चुके हैं, ठीक है। और यहाँ पे कितना पेमेंट आपको करना है वो पेमेंट आपको यहाँ पे दिखाई देगा, ठीक है। चलिए इसके बाद आपको यहाँ पे फीस पे आपको क्लिक कर देना है, ओके पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं ओके पे क्लिक करता हूँ और ओके पे क्लिक करने के बाद आपको ये पेमेंट मैनेजर पे है वो ले जाएगा, जहां से आप ऑनलाइन मोड से पेमेंट है वो कर सकते हो, कोई भी माध्यम से कर सकते हो, नेट बैंकिंग से आप कर सकते हो, यूपीआई से आप कर सकते हो, सारी यहाँ पे व्यवस्था आपको मिलेगी। अगर आप यहाँ पे नेट बैंकिंग से आप पेमेंट करना चाहते हो तो इसको आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। कौन सा आपको बैंक है वो बैंक सेलेक्ट यहाँ पे कर लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे दूसरा ऑप्शन भी आ रखा है, यहाँ पे बैंक है वो सेलेक्ट कर लीजिएगा, जो भी है आप अपने आवश्यकता के अनुसार। मैं यहाँ पे नेट बैंकिंग की मदद ले रहा हूँ, ठीक है। इसको मैं यहाँ पे देखिए State Bank of India group वाला सेलेक्ट कर रहा हूँ, पे नाउ पे क्लिक करता हूँ।
अब जैसे मैं यहाँ पे नाउ पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे पेमेंट मोड है, एक बार फिर से है वो आपसे कंफर्म है वो कर लेगा, स्टेट बैंक की वेबसाइट पे वो ले जाएगा। यहाँ पे आपको अपने यूजर आईडी और पासवर्ड है आपको यहाँ पे डाल देना है, फिर आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिक आपके अकाउंट से पैसे कट जाएंगे। जब सक्सेसफुली हो जाएगा तो वापस ये साइट के ऊपर बैक है वो आ जाएगा। और दोस्तों जब भी आप पेमेंट करो तो इसके साथ आपको छेड़छाड़ नहीं करनी, हो सकता है कई बार सर्वर डाउन हो तो ऐसे में पेमेंट कटने में थोड़ी देरी हो सकती है, लेकिन इसके साथ छेड़छाड़ मत करना वरना पेमेंट भी कट जाएगा और आपका फॉर्म फाइनली सबमिट भी नहीं होगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर एक बड़ी समस्या आपको बताता हूँ, कई बार टेक्निकल इश्यू होने के कारण अपना जो फॉर्म है वो फाइनली सबमिट नहीं होता है। ठीक है, मान लीजिए हम पेमेंट कर रहे हैं और पेमेंट करते हुए मान लीजिए सर्वर डाउन हो गया, अपना मोबाइल बंद हो गया, अपना पीसी बंद हो गया, तो फिर दोबारा प्रोसेस क्या रहेगी। फिलहाल मैं आपको पेमेंट करके यहाँ पे नहीं दिखा रहा हूँ, मैं एक बार वापस चलता हूँ और वापस अपन यहाँ पे फॉर्म में चलते हैं, अपने SSO ID के डैशबोर्ड पे चलते हैं वापस। देखिए मैं यहाँ पे एक बार तो फॉर्म में वापस लॉगिन करता हूँ SSO ID में। अब देखिए दोस्तों एक बार मैं यहाँ पे फिर से SSO ID के अंदर आ चुका हूँ, हमने फाइनल पेमेंट नहीं किया। तो यहाँ पे देखिए आपको ये जो सेक्शन मिल रहा है my application का, तो यहाँ पर देखिए आपको आपका फॉर्म है वो मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए फिलहाल पे नाउ का ऑप्शन आ रखा है, तो इसका मतलब ये है कि हमने फिलहाल जो पेमेंट है वो नहीं किया है तो पे नाउ आ रहा है। जब आप पेमेंट सक्सेसफुली कर दोगे तो यहाँ पे देखिए इस तरह से व्यू एप्लीकेशन का लिंक आ जाएगा, जहां पर आप क्लिक करके अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे स्क्रीन पर आपको प्रीव्यू एक बार मैं दिखा रहा हूँ, फिलहाल मैं फॉर्म फाइनल सबमिट नहीं कर रहा हूँ, हालांकि ये तो दूसरा फॉर्म है, मैं आपके लिए डेमो वीडियो बना रहा हूँ, तो ये दूसरा फॉर्म है। इस तरह से आपके सामने फॉर्म है वो आ जाएगा। ठीक है, इसको प्रिंट करके आप रख लीजिएगा और यहाँ से देखिए प्रिंट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा और पीडीएफ में भी सेव कर सकते हैं और वैसे भी आप प्रिंट है वो ले सकते हैं। एक बार मैं होम पे वापस चलता हूँ। ठीक है, अब मान लीजिए आप दूसरे जिले के लिए फॉर्म भर रहे हो या दूसरे सब्जेक्ट के लिए फॉर्म भर रहे हो, ठीक है, एक सब्जेक्ट का तो मान लीजिए आपने भर दिया और दूसरे के लिए अप्लाई करना चाहते हो, ठीक है, तो यहाँ पे मान लीजिए आपने साइंस के लिए भर दिया, मैथ में भी आप भरना चाहते हो, तो फिर से आपको दूसरा फॉर्म भरना पड़ेगा। अप्लाई now पे क्लिक करके जो प्रोसेस मैंने आपको यहाँ पे बताई है वो सबकी सब प्रोसेस आपको करनी है। ठीक है, फाइनली पेमेंट करना है। पेमेंट करने के बाद आपको यहाँ एप्लीकेशन फॉर्म है वो सेव कर लेना, प्रिंट कर लेना, क्योंकि जब भी डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन होगा तो उस समय आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपसे मांगेंगे डिपार्टमेंट वाले, तो आपको यहाँ पे फाइनली एप्लीकेशन है वो सेव करना है, ये गलती आपको नहीं करनी। फिलहाल मैं आगे की प्रोसेस आपको नहीं बता रहा हूं क्योंकि ये केवल डेमो वीडियो था, मैं कोई पेमेंट नहीं करने वाला। तो जो भी मैंने यहाँ पे इंफॉर्मेशन डाली थी वो मान लीजिए एक तरह से मैं गलत इंफॉर्मेशन डाल रहा था सारी की सारी, ताकि आपको सही जानकारी दे सकूं और आपको फॉर्म भरने के बारे में जानकारी का पता है वो लग सके। हालांकि वीडियो काफी लंबी हुई है, अगर वीडियो से आपकी हेल्प हुई है, आपके सवालों का जवाब इस वीडियो में मिला तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा। इसके बावजूद भी फॉर्म भरते समय आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत आ रही है, कोई समस्या आ रही है, पेमेंट भी कट गया, फॉर्म फाइनली सबमिट भी नहीं हो, और इस तरह की अगर कोई समस्या आ रही है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा।
अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी तो यार वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल पर पहली बार आए और अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन है इसे भी दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन है इसे भी ऑन कर देना, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको इसी तरह से नई नई वीडियो की जानकारी, लेटेस्ट जो अपडेट है वो आपको यहाँ पे मिलते रहेंगे। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगले एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।